आप सभी का सौगत है English Training के एस वीडियो लेक्चर में आज का हमारा टॉपिक है Simple Sentences Simple Sentences को हम आँगे हिंदी में कहते हैं Serial वाक्य अब Simple Sentences में Simple Sentences के तीन टाइप होते हैं Simple Present, Simple Past and Simple Future और Simple Present, Simple Past and Simple Future के दो-दो कैटेगरी होते हैं तो हम एक-एक करके हर एक कैटेगरी के बारे में जानेगे तो आज की वीडियो में हम Simple Present के कैटेगरी 1 के बारे में भी इस वीडियो में जानेगे तो चलो शुरू करते हैं तो सरल वाक्या ऐसे होते हैं जिसमें या तो क्रिया होती ही नहीं या अगर होती भी है तो सब्जेक्ट उस क्रिया को नहीं करता सरल वाक्या ऐसे होते हैं जिसमें या तो क्रिया होती ही नहीं या अगर क्रिया होती भी है तो subject उस क्रिया को नहीं करता तो ऐसे जो sentence होते हैं उन्हें कहें कि simple sentences या फिर subtle work simple sentences example के मादम से हम समझते हैं कि अगर हम कहें कि विशाल एक अच्छा लड़का है विशाल एक अच्छा लड़का है तो इसमें subject विशाल है तो subject विशाल है इसमें क्या विशाल कोई काम कर रहा है, नहीं, जबकि विशाल के बारे में सिर्फ बताया गया है कि विशाल एक अच्छा लड़का है, विशाल अच्छा लड़का है, सब्जेक्ट है पेन, और रखना एक क्रिया है, तो भले ही इस वाक्य में क्रिया है, लेकिन कि सब्जेक्ट इस क्रिया को कर रहा है, नहीं, क्यूंकि पेन तो खुद रखी हुई है, वो कोई काम नहीं कर सकती, इसलिए ये एक सिंपल सेंटेंस है, तो ये एक सिंपल सेंटेंस है, सुनिल किताब पढ़ रहा है, सुनिल किताब पढ़ रहा है, सब्जेक्ट कोन है, सुनिल, और पढ़ना क्रिया है, अब क्या सब्जेक्ट इस क्रिया को कर रहा है, तो हाँ, क्योंकि सुनिल ही किताब पढ़ रहा है, क्योंकि सुनिल ही पढ़ने का काम कर रहा है, जो इस वाक्या में सब्जेक्ट है, इसका मतलब ये सिंपल सेंटेंस नहीं है, तो ऐसे सेंटेंस, टेंस सेंटेंस कहलाते है, इसका मतलब यह हुआ कि जिस वाक्य में अगर subject क्रिया को नहीं करता हो तो वो वाक्य होता है simple sentence और अगर subject उस कार्य को या उस क्रिया को कर रहा हो तो उसे कहते है tense वारे sentence कुछ example देखते हैं उसके पास कार है subject को नहीं हो वो वर्ब क्या है वर्ब इसमें है ही नहीं क्रिया नहीं है explanation चलो इसके बारे में समझते हैं उसके बारे में सिर्फ बताया गया है कि उसके पास कार है वो कोई काम नहीं कर रहा इसलिए यह हो सकता है simple sentence Second example देखता है अनिल मेरा भाई है यह पर subject है अनिल verb यानि क्रिया नहीं है इस sentence में क्रिया नहीं है explanation में देखें अनिल के बारे में सिर्फ बताया गया है अनिल कोई काम नहीं कर रहा इसलिए यह sentence simple sentence कलाएगा अब यहाँ पर शालिनी सोई हुई है यहाँ पर subject होता है शालिनी और verb होता है sleep यानि सोना तो यहाँ पर explanation में देखते है क्रिया है पर क्या subject क्रिया को कर रहा है यानि शालिनी कर रही है तो नहीं क्योंकि वो खुद सोया हुआ है खुद सोया हुआ है, यानि वो खुद सोही हुई है, वो काम नहीं कर रही है, इसलिए ये sentence भी एक simple sentences ही कहलाएगा simple sentences तीन तरके होते हैं, उसके तीन टाइप्स होते हैं, simple present, simple past और simple future simple sentences के तीन टाइप्स होते हैं, जो simple present, simple past और simple future और दोस्तो, simple present के भी दो काटेगरी होते हैं, simple past के भी दो काटेगरी होते हैं और simple future के भी दो काटेगरी होते हैं, जो हम एक-एक करके जानेगे वीडियो में आज की इस वीडियो में हम Simple Present की Category 1 के बारे में जानेगे Simple Present Category 1 Helping verb आता है Is, Am, Are Category 1 में Helping verb आता है Is, Am, Are पहिचान होती है इसकी इन वाक्य के अंत में है, है, हूं का प्रयोग होता है है, है, हूं का प्रयोग होता है I, यानि First Person Singular Subject के साथ M का यूज होता है I के साथ, I, First Person Singular Subject है इसलिए उसके साथ M का प्रयोग होता है Third Person Singular Subject के साथ Each का प्रयोग होता है Third Person Singular Subject के साथ Each का प्रयोग होता है 3rd person singular सबने हैं जैसे he, she, it या फिर Rahul, Sita, Gita ये सब 3rd person singular हो गए बाकि सभी subject के साथ R का यूज होता है बाकि सभी subject के साथ R का यूज होता है Example के मादियम से समझते है Sita एक अच्छी लड़की है Sita is a good girl English ही में हम करें है Sita is a good girl Subject है Sita, 3rd person singular subject है इसलिए Sita के साथ Eats का प्रियोग हुआ है यानि 3rd person singular subject के साथ Eats का प्रियोग हुआ है Second example में देखेंगे हम लोग तुमारे साथ है We people are with you Subject है We people Subject है We people First person plural है और plural के साथ यानि बहु अचन के साथ हमेशा R का यूज होता है इसलिए R का प्रियोग हुआ है First person plural है इसलिए यहाँ पर R का प्रियोग हुआ है चार प्रकार के वाक्या चार प्रकार के वाक्या चार प्रकार के वाक्या चार प्रकार के वाक्या तो सबसे पहले आता है affirmative affirmative यानि सकारात्मक वाक्या सकारात्मक वाक्या जो देखते हैं उसका rule rule होता है subject plus is mr plus object subject है इसका rule है इसका subject plus is mr plus object example बना के देखते है सूरेश एक अच्छा लड़का है सूरेश एक अच्छा लड़का है तो सूरेश सारे दोस्तों जितने भी sentences बनाई जाते वो सब structure को follow करके ही सारे sentence बनाई जाते है अगर आपको सारे structure पता होगे तो आप कोई भी sentence चाहे कितना भी छोता हो या कितना भी बड़ा आप बना सकते है तो इसके लिए आपको सारे subjects सारे structures याद होने चाहिए या सारे structures का idea पता होना चाहिए कि affirmative sentence में क्या structure होता है negative sentence में क्या structure होता है interrogative में क्या होता है negative interrogative में क्या structure होता है सब के बारे में पता होना चाहिए हम एक एक करके इन चारो प्रकारों के बारे में जानेगे लेकिन सबसे पहले हम affirmative को पहला sentence देखते है सुरेश एक अच्छा लड़का है अंग्रेजी में सुरेश as a subject use हुआ है, is helping verb a good boy object use हुआ है second example देखता है, लोग पागल है, people subject हो गया, are helping verb and mad object हो गया तो people are mad, इस तरह से हम affirmative के sentences बनाते है affirmative sentence के लिए जो rule दिया है, यह rule ली follow होता है affirmative sentence बनाने के लिए second होता है negative sentence है, यानि नकरत्मत वाक्य, नकरत्मत वाक्य के कुछ examples देखता है, rules पहले देखता है subject plus is am are plus not plus object, यहाँ पर is am helping verb के तुरंद बात not का प्रयोग होता है so example के माध्यम से समझते है, सुरेश एक अच्छा लड़का नहीं है सुरेश एक अच्छा लड़का नहीं है, यानि सुरेश subject हो गया, is helping verb हो गया अब is helping verb है, तो इसके तुरंद बात not का प्रयोग हुआ है, क्योंकि यह वाक्य, नकरत्मत है और a good boy यह एक object हो गया, इसे तरह sentence complete होता है तो सुरेश एक अच्छा लड़का नहीं है, सुरेश is not a good boy second question example, लोग पागल नहीं है लोग पागल नहीं है, लोग के लिए हमने उसके आप people, people subject है are helping verb है, not, क्योंकि नकरत्मक है, इसलिए helping verb के तुरंद बाद यूज़ हुआ है और mad object है, तो इसी तरह से हमने दोनों sentence बना के देखें, negative sentence में आगे हम और भी देखें के sentences, लेकिन फिलाल के लिए आप समझ लिजिए कि कैसे हम use करते हैं और सब के structure आप याद कर लिजे और समझनी की कोशिश करेए, आपको जब यह सारे structure याद हो जाएगे, तो आप कोई भी sentence बनाने में गल्ती कभी नहीं करोगे इसके बाद आता है interrogative यानि प्रश्ण वाचक वाग्के interrogative वाग्के का rule होता है अगर sentence में डब्ली एज फैमिली हो, डब्ली एज फैमिली का use होता हो तो डब्ली एज फैमिली हमेशा सबसे पहले use होती है उसके बाद is, mr, subject and then object और फिर question mark लगाए जाता है क्योंकि यह प्रश्ण वाचक वाग्के है इसलिए सबसे पहले डब्ली एज फैमिली, उसके बाद helping work, फिर subject, फिर object और फिर उसके बाद question mark लगाए जाता है चलो example के माध्यम से समझते है क्या सुरेश एक अच्छा लड़का है, क्या सुरेश एक अच्छा लड़का है तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर डब्ली एज फैमिली तो है नहीं तो यहाँ पर हम use करेगे दोस्तों यहाँ पर एक आपको hint भी देता हो कि अगर वाक्य में कोई ऐसा वाक्य हो यहाँ पर देखिए क्या सुरेश एक अच्छा लड़का है नहीं है इसका जवाब तुम हाँ या फिर ना में दे सकते हो अगर मैंने तुम्हें पूछा क्या सुरेश एक अच्छा लड़का नहीं है तो आप कहोगे हाँ अच्छा लड़का है या फिर आप कहोगे नहीं या ना वो अच्छा लड़का नहीं है तो ऐसे जब वाक क्या आते हैं तो उसकी शुरुवात हमेशा helping verb से होती है helping verb से होती है तो चला समझते हैं तो सबसे बहले आता है is सुरेश के सुरेश सब्जेक्ट है इसलिए इसको is से helping verb is हम उसके लिए यूज़ करेंगे तो is सुरेश a good boy is सुरेश a good boy फिर question mark second example दिखते है क्या लोग पागल है क्या लोग पागल है अब people subject है तो आर से शुरुआत होगा helping verb आर हम यूज़ करेंगे people के लिए तो are people mad then question mark are people mad then question mark आगे हम जब practice करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कैसे यूज़ हुआ है फिलाल के लिए आप ध्यान दीजिए और अगर नहीं समझ में आया तो आप वीडियो को फिर से एक बार देख लेजे तो आपको properly पता चल जाएगा इसके बाद आता है negative interrogative यह जो चार जो प्रकार है हर एक sentence के इन चार तरुके से हम वाक्य को बनाते हैं तो negative interrogative negative interrogative मतलब नकारतमत प्रश्णवाचर रूल देखते हैं रूल होता है WH family अगर हो तो या फिर फिर उसके बाद आता है helping work is MR फिर उसके पाद plus subject plus not plus object and then plus question mark plus question mark का use होता है example के माद्यम से समझते हैं क्या सुरेश अच्छा लड़का नहीं है देखो दोस्तों यहाँ पर नकरतमक भी है और प्रश्णवाचर भी है नकरतमक भी है और प्रश्णवाचर भी है इसलिए इसमें हम not का और not का प्रयोग करेगे समझते हैं example के माद्यम से क्या सुरेश अच्छा लड़का नहीं है is सुरेश not a good boy is सुरेश not a good boy second example क्या लोग पागल नहीं है are people not mad क्योंकि people के लिए हम plural है इसलिए आर से हुए sentence की शुरुबात करेगे आर पीपल not mad then question mark इसी तरह हम और भी कुछ question देखते हैं और भी कुछ examples देखते हैं आदी का उपयोग हो या ऐसे शब्द ऐसे वर्ड हो तो interrogative sentence की शुरुवात में यह लगेगे और उसके तुरंद बाद helping verb का प्रयोग किया जाएगा इसका helping work का प्रयोग किया जाता है डबले फैमिली के तुरंद बाद helping verb का प्रयोग किया जाता है एक्जम्पल के माददम से समझते है लोग ऐसे क्यों है लोग ऐसे क्यों है वाई आर पीपल सो वाई आर पीपल सो तो सबसे पहले देखें वाई का यूज हुआ है और वह फैमिली है उसके बाद तुरंद बाद helping verb और उसके बाद जो बचावा sentence पीपल सो सेकेंड एक्जम्पल दिखते है वो घर किसका है वो घर किसका है या पर वो फैमिली मेंबर है उसके बाद सुरंद बाद helping verb और उसके बाद that house लास्ट में question mark इसी तरह वह फैमिली के sentence बनाते है अब हम आगे देखते हैं दोस्तों यहाँ पर सारे वाक्यों के प्रकार मैंने लिए है अब हम यहाँ पर एक की एक उदारन को सारे तरीके से एक example को सभी rule के मुताबिक बना कर देखेगे सभी rule की हिसाब से बना कर देखेगे कि वह sentence कैसे बनता है तो चलो वो शुरुवात करते हैं तो सबसे पहला आता है affirmative सकारत्मक वाक्यों rule है subject plus ismr plus object sentence है वह घर पर है वह घर पर है अब rule के मुताबिक sentence कैसे बनेगा subject इसमें है वह मतलब he is helping verb है is at home तो चलो example हम बना कर देखते है he is at home he subject का देखें यहाँ पर मैंने जो color दिया है red color है इसका मतलब वह subject है green color है मतलब उसका वह helping verb है और at home यह object है जैसे मैंने यहाँ पर rule में जो color दिया है वही हमें यहाँ पर मैंने sentence में भी वही same color दिया है का क्या आपको पता चले कि कौन सा subject है कौन सा object है कौन सा helping verb है second example देखते है नकारतमक में हम same example को नकारतमक में बना कर देखते है वहाँ घर पर नहीं है वहाँ घर पर नहीं है example है वहाँ घर पर नहीं है, चलो इसको अंग्रेजी में हम कैसे बनाएंगे, रूल के सबसे, सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर ASMR, फिर not का प्रयोग, फिर object, तो अब बना कर देखते हैं, he is not at home, he is not at home, he subject है, is helping work है, नकरात्म के, इसलिए तुरंदवाद not का प्रयोग हुआ है, और at home, object है, इसके बाद आता है, interrogative, यानि प्रश्नवाचक सब्द, प्रश्नवाचक सब्द को प्रश्नवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य हम देखेगे, तो इसी वाक्य को अब प्रश्नवाचक वाक्य बनाएगे, वाक्य बनता है, क्या वह घर पर है, अब इस question को आप answer में कह सकते हैं, हाँ, या फिर ना, हाँ या ना में अगर example, answer दे सकते हो, या हाँ या ना में आप बता सकते हो, तो इसे sentence जब भी आपको आपको कभी मिले, तो इसकी शुरुवात हमेशा helping verb से ही होती है, तो ये वाक्य कैसे बनेगा, ये वाक्य बनेगा इस तरह से, is he at home, क्या वह घर पर है, is he at home, तो देखिए, is green में बताया है, क्योंके वह helping verb है, he red subject है, and at home as an object, and then question mark, फिर इसके बाद negative, interrogative, नकारात्मक प्रश्णवाचक, बना कर देखते हैं, इसी sentence को हम नकारात्मक प्रश्णवाचक में कैसा बनाएं, क्या वह घर पर नहीं है, क्या वह घर पर नहीं है, चलो इस example को हम rule के हिसाब से बना कर देखते हैं, तो दोस्तों, यहाँ पर भी हम हाँ या ना में जवाब दे सकते हैं, क्या वह घर पर नहीं है, तो आप कहेगे हाँ, आप कहेगे हाँ, यहाँ ना में जवाब दे सकते हैं, तो ऐसे sentences का हमेश्चा शुरुआद होती हैं helping word से, तो यह sentence हो गई सबसे पहले helping वरस के फिर subject फिर not का प्रयोग फिर object and then question mark उसके बाद आता है wh family वाले question प्रश्णवाचक वाट के है इसी sentence को हम wh family वाला वाट के बना कर देखते हैं घर पर वह घर पर क्यों है अब इसका जवाब तुम हा या ना में नहीं दे सकते हा या ना में नहीं दे सकते इसलिए ये वाक्य कैसे होगा क्योंकि इसमें WH family आती है तो शुरुवात जब भी कभी WH family का वाक्य हो तो WH family का जो भी वाक्य का word जो यूज होगा WH family में जो भी word यूज होगा वो सबसे पहले आएगा उससे शुरुवात होगी तो sentence बहुता है Why is he at home Why is he at home देखें Why सबसे WH family सबसे पहले यूज हो गया उसके बाद हेल्पिंग वर फिर subject फिर object फिर subject फिर object तो इस तरह से वह गर पर क्यों है sentence मेंना Why is he at home then question mark उसके बाद आता है WH family का negative interrogative negative interrogative वाक्य बना कर देखते हैं तो इसी sentence को हम बना कर देखते हैं दोस्तों आप भी इस तरह से एक sentence ले लिजिए उसको कई तरह किसे बना कर देखिए इस rule को follow कर कीजिए आप एक एक कर जब आप ये करते करते बार बार करते रहेगे तो आपको हर एक sentence और आपको हर एक sentence पर आपकी पकड़ बन जाएगे फिर आपको पता चल जाएगा कि कब WH family यूट करने है कब helping verb से question करना है यह सब आपको पता चल जाएगा तो फिलाल हम देखते है negative integrative वाला WH family वाला question तो चलो WH family वाला question देखते है वहाँ घर पर क्यों नहीं है देखिए इसमें नकरत्मक भी है और question भी पुछा गया है वहाँ घर पर क्यों नहीं है वहाँ घर पर क्यों नहीं है rule देखिए WH family plus ismr plus subject subject के तुरंद what not का प्रयोग and then object फिर उसके बाद आता है question mark example के हिसाथ से sentence बना कर देखता है sentence बनेगा कुछ इस तरह से why is he not at home why is he not at home दोस्तों ये पूरा chart हमने देख लिया इस तरह से और एक example हम देख लेते हैं तो आपको इसके बारे में proper पता हो जाएगा फिर आप घर पर जब भी कभी बैटे हो तो ऐसी तरह के से बहुत सारे example बना कर देखे जैसे जैसे आप बनाते रहोगे आपको इसके उपर पकड़ बनती जाएगी और आप इसमें एकदम पक्के हो जाओगे और फिर आपकी गलतिया sentence बनाने में नहीं होगे आप कितना भी बढ़ा या कोई भी sentence अब बना पाओगे अब हमें एक दूसरा sentence लेके देखते हैं तो चलो दूसरा sentence हम लेते हैं वो मेरी दोस्त है वो मेरी दोस्त है affirmative sentence है affirmative sentence मुझे बनाना है तो affirmative sentence का rule क्या है subject plus is mr plus object तो sentence बनेगा she is my friend she is my friend she subject use is helping verb my friend object use हो गया इसी तरह negative देखते है वो मेरी दोस्त नहीं है rule के इसाब से sentence ऐसे बनेगा she is not my friend she is not my friend इसी को अब हम interrogative sentence बना कर देखते है sentence कैसे बनेगा हर एक sentence बना इसे टाइम दोस्तो rule देखिए rule जब भी आप देखकर sentence बना होगे आपकी गलती नहीं होगी और sentence भी correct होगा तिसरा देखते है interrogative क्या वो मेरी दोस्त है क्या वो मेरी दोस्त है इसको हम हा या ना में जवाब दे सकते है इसलिए इसका इसकी शुरुवात हम helping verbs से करेगे तो sentence बनेगा is she my friend is she my friend हमेशा question mark आएगा interrogative sentence रहेगा तो हमेशा question mark आएगा last में इसके बाद negative interrogative नकरत्मच प्रश्ण माच्चक बना कर देखते है क्या वो मेरी दोस्त नहीं है इसका जवाल जवाब इसका हम जवाब हा या ना में दे सकते है तो इसलिए इसके बारे में भी हम rule के साब से इसको भी बनाएगे इसका भी शुरुवात इससे होगी sentence बनेगा is she not my friend is she not my friend and then question mark उसका बार आता है wh family वाला interrogative question तो देखते हैं वो मेरी क्यों है वो मेरी क्यों है so sentence में क्यों है यानि वो मेरी क्यों है ऐसे अगर कहते हैं तो हम इसे हा या ना में जवाब नहीं दे सकते तो ऐसे case में हमें हमेशा दबली ओज family से शुरुबात करने होगी, तो sentence बनेगा Why is she my friend? Why is she my friend? Then question mark देखें, why सबसे पहले उस हुआ, फिर helping वार, फिर she subject and then object और फिर last में होता है question mark का use अब last question देखते है negative, interrogative वाला WH family का वो मेरी दोस्त क्यों नहीं है वो मेरी दोस्त क्यों नहीं है दोस्तों देखिए, इसे भी हम क्या हा या ना में जावब नहीं दे सकते हैं इसलिए इसको भी हम WH family के साथ बनाएगे तो WH family से शुरुबात होती है तो sentence को देखेंगा Why is she not my friend? Why is she not my friend? इसे तरह से आप सारे sentences बनाएए और इसकी practice कर दीजे कीजिए तो आपको ये सारे sentences की पकड़ हो जाएगे और आप इसमें इदम इसमें आपको confidence आजाएगा तो दोस्तों उम्मीद कर देखेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब कर देजे